स्तोत्र तैंतीस, बत्तीस। विधाता का स्तुतिगान। धर्मियों, प्रभु में आनंद मनाओ। स्तुति गान करना भक्तों के लिए उचित है। वीणा बजाते हुए प्रभु का धन्यवाद करो। सारंगी पर उसका स्तुतिगान करो। उसके आदर में नया गीत गाओ, मन लगाकर वाद्य बजाओ। प्रभु का वचन सच्चा है, उसके समस्त कार्य विश्वसनीय हैं। प्रभु को धार्मिकता और न्याय प्रिय है। पृथ्वी उसकी सत्य प्रतिज्ञता से परिपूर्ण है। उसके शब्द मात्र से आकाश बना है, उसके श्वास मात्र से समस्त तारागण। वो समुद्र का जल बाँध से घेरता और महासागर को भंडारों में एकत्र करता है। समस्त पृथ्वी प्रभु का आदर करे, उसके सभी निवासी उस पर श्रद्धा रखें। उसके मुख से शब्द निकलते ही ये सब बना है। उसके आदेश देते ही यह अस्तित्व में आया है। प्रभु राष्ट्रों की योजनाएँ व्यर्थ करता और उसके उद्देश्य पूरे नहीं होने देता है। किंतु उसकी अपनी योजनाएँ चिरस्थायी हैं। उनके अपने उद्देश्य पीढ़ी दर पीढ़ी बने रहते हैं। धन्य है वो राष्ट्र जिसका ईश्वर प्रभु है, जिसे प्रभु ने अपनी प्रजा बना लिया है। प्रभु आकाश के ऊपर से देखता और समस्त मानव जाति पर दृष्टि दौड़ाता है। वो अपने सिंहासन पर से पृथ्वी के सब निवासियों का निरीक्षण करता है। उसी ने सबों का हृदय गढ़ा है। वो उनके सब कार्यों का लेखा रखता है। राजा की सुरक्षा विशाल सेना से नहीं होती। शूरवीर अपने बाहुबल से अपनी रक्षा नहीं कर सकता। युद्धाश्व द्वारा विजय की आशा व्यर्थ है। वो कितना ही बलवान क्यों न हो, बचाने में असमर्थ है। प्रभु की दृष्टि अपने भक्तों पर बनी रहती है। उन पर जो उसकी कृपा से यह आशा करते हैं कि वो उन्हें मृत्यु से बचाएगा और अकाल के समय उनका पोषण करेगा। हम प्रभु की राह देखते रहते हैं, वही हमारा सहायक और रक्षक है। हम उसकी सेवा करते हुए आनंदित हैं, हमें उसके पवित्र नाम का भरोसा है। प्रभु, तेरी कृपा हम पर बनी रहे, जैसी हम तुझसे आशा करते हैं।